जिले में तहसील गैरतगंज के थाना देवनगर का मामला प्रकाश में आया है, जहां पर विगत दिवस महिला पूनाबाई आदिवासी ग्राम सुरबर्रू थाना देवनगर तहसील गैरतगंज तहसील टप्पा देवनगर द्वारा भूमाफिया बदमाश एलायज खां से प्रताड़ित महिला ने मीडिया को शपथ पत्र देकर भैया शिवराज मामा के लिए खबर पहुंचाने के लिए गुहार लगाई। वहीं महिला ने समाज सेवी देवनगर निवासी भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता अरुण जैन के निवास पर पहुंचकर प्रताड़ित महिला ने अपनी आपबीती गाथा सुनाते हुए आंखों में आंसू टपक के रहे थे, जहां पर प्रताड़ित महिला की समस्या को सुनकर गंभीरता पूर्वक समाज सेवी भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता अरुण कुमार जैन ने गंभीरता से महिला की बात को सुनते हुए महिला के शब्दों को भैया मामा शिवराज सिंह चौहान के पास तक मीडिया के माध्यम से खबर को पहुंचाने के लिए आश्वासन दिया, जहां पर महिला के शपथ पत्र पर मीडिया द्वारा प्रमुखता से खबर प्रकाशित हुई। महिला का कहना है कि कुछ दिन पहले मैंने अपनी जमीन में मक्का की बोई थी, जो कि भूमाफिया बदमाश एल जाए खा एवं उसका लड़का निसार खा एवं बबलू खा द्वारा जबरदस्ती मेरे खेत में कब्जा करते हुए ट्रैक्टर द्वारा बोई हुई फसल को नष्ट कर दिया गया। मुझे लगभग दो साल से प्रताड़ित कर रहे हैं। महिला ने आगे कहा कि मेरी खबर भय मेरे भैया मामा शिवराज सिंह के पास खबर को मीडिया द्वारा एवं समाजसेवी नेता भारतीय जनता पार्टी के अरुण जैन के संज्ञान में पूरी गाथा सुना चुकी हूँ। मुझे भैया शिवराज मामा पर ही भरोसा है। ऐसे भ्रष्टाचारी भूमाफिया बदमाशों पर भैया मामा शिवराज सिंह का बुलडोजर फिरना चाहिए, जिससे कि दोबारा बहनों के ऊपर अत्याचार न हो।
भाई आपका शुभ नाम क्या है?
पूनाबाई सलेपुर की,
कहाँ की रहने वाली हैं? तहसील कौन सी लगती है?
गैरतगंज, देगांव।
थाना कौन सा लगता है? मामला क्या है आपका?
मामला जो है वो को मामला जो है वो हमारी ज़मीन हमारे पास आ जाए और हमने मक्का बोई थी तो मक्का जाने ने ट्रैक्टर ले जान के और जिन्हें पलटा दे जबरदस्ती जिनने हमारी ज़मीन पे कब्जा कर ले, जबरन नहीं ना ही कर रहा तो भी जबरन कर रहा है जी हम संग में। साल हो गए और जान से जब मार भी तैयारी हो गई बिल्कुल बहुत कहते आ, आ जाओ जी यहाँ हमने हमारी कब्जा तुम आकर देखो।
अब कार्रवाई में आप क्या चाहती हो?
अपन जा कह रहे हैं कैसे हम कह रहे हैं कि बाकी घर पे मिल फेर दो फेर दो, हम जा चाह रहे हैं। हमारी सुनवाई नहीं कर रहे। हमने सौ नंबर भी लगाए, हमने इक्यासी भी लगाए, वे नहीं पहुँचे, नहीं जे अपने देवा वाले पहुँचे, नहीं राशन वाले कहूँ के नहीं पहुँचे हमारे पास। नहीं खरीद ला हमने जी पैसा पैसा भर भर के नहीं इनने वो बस वो हाँ को रह जाते।
कौन कहता है?
हम हम चिल्लाते रह जाते हाँ कह जाते, हमें बहुत परेशान कर रहा। गर्मी में मोड़ा ने बखर चला, मैं साथ में मक्का बोई मैंने यानी पूरी मक्का पलटा दा, उगी गई मक्का, तीन पानी भी कर गया बाप है इसने मक्का पलटा दा मेरी। अब तुम एक काम करो मामा के हम यही कह रहा है कि हमारे साथ में कछु न कछु तुम कोशिश करो।
हमारी जमीन दिलवाओ हम मामा, हमें न्याय चाहिए जरूर है।
मैं अरुण कुमार जैन, समाज सेवी, देवनगर और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूं। मेरे पास सलेपुर से पूनाबाई आदिवासी बहुत परेशान हालत में मेरे पास आई और अपनी उसने व्यथा कथा सुनाई। मुझे उसकी व्यथा सुनकर के काफ़ी दुख पहुंचा। उसके उसने बतलाया कि मैंने पंद्रह दिन पहले अपने बेटे के साथ में बखर के द्वारा मक्का बोई थी जो कि उग आई थी, और उस फसल को इलियास नाम के व्यक्ति ने अपना ट्रैक्टर चला करके उसको पलट दिया और मेरे खेत पर कब्जा कर लिया। मैंने सौ नंबर पर भी फ़ोन लगाया लेकिन पुलिस नहीं पहुंची और वह महिला फिर भागती हुई मेरे पास आई। उसने सब अपनी व्यथा सुनाई और मेरे से कहा कि इसने मेरी फसल पर ट्रैक्टर चलाया है, तो मैं भी अपने शिवराज भैया से, जो कि मामा के नाम से जाने जाते हैं, मैं एक अपनी बहन के फसल पर जिसने ट्रैक्टर चलाया है उसके घर पर भी बुलडोजर चलना चाहिए। तो मैंने उससे कहा कि ठीक है बहन, मैं तेरी बात को शिवराज सिंह जी मामा जी के पास तक पहुंचाऊंगा और हर संभव कोशिश करूंगा कि तुझे न्याय प्राप्त हो। और मुझे बहुत दुख है कि पुलिस को सूचना करने के बाद भी, सौ नंबर डायल करने के बाद भी पुलिस ने गरीबों का सहयोग नहीं किया। इसका मुझे काफ़ी दुख है।